हर सुबह जब मैं जागता हूं तब मैं सोचता हूं, ये कौन सी जगह है, मैं कहाँ हूं?
नमस्ते दोस्तों, मैं Ankur Arya आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज हम बात करेंगे चंपक की एक और ऐसी कहानी की जिसको सुनकर आपको याद आ जाएगी आमिर खान की एक फिल्म गजनी की। इस फिल्म में एक कैरेक्टर होता है जिसको आमिर खान प्ले कर रहे होते हैं। वो हर पंद्रह मिनट में अपनी ही कही हुई बात को भूल जाता है। उसको याद नहीं रहता कि अभी थोड़ी देर पहले उसने क्या कहा था, उसको याद नहीं रहता है कि उसने थोड़ी देर पहले क्या किया था, उसको खुद नहीं पता है कि उसके घर में लाइट का बटन कौन सा है, पंखे का बटन कौन सा है या कूलर का या एसी का बटन कौन सा है। इसलिए उसको अलार्म लगा के रखना पड़ता है और वो अलार्म बोल जाता है। लेकिन यहाँ हम जिस चंपक की बात कर रहे हैं उसका जो कैरेक्टर है, जिसने उसको लिखा है या लिखवाया है या बुलवाया है या जो उस संदेश को लेकर के आया है, उसको कुछ भी मान सकते हैं। उसको हम ये भी मान सकते हैं कि ये जो अल्लाह है ये हमारे प्यारे नबी साहब की एक फेक आईडी है, जो वो खुद से नहीं बोल सकते, वो फेक आईडी के माध्यम से बोल देते हैं। अब फेक आईडी जो बनाई हुई है उसका एक रुआब, उसका एक रुतबा पैदा किया हुआ है कि वो ही सर्वे सर्वा है। अब हमारे प्यारे नबी ही शक्तिमान हैं और हमारे प्यारे नबी ही गंगाधर हैं। शक्तिमान आकर गंगाधर के ही कान में बोल के जाते हैं और गंगाधर उसको हूबहू छांप देते हैं और जनता को पता लग जाता है कि आखिरकार शक्तिमान आज कहाँ थे, तो उन्होंने क्या कहा और क्या से क्या हुआ। अब यदि हम मनुष्य उत्पत्ति की ही बात को लेकर के चले और चंपक में खोजने लगें तो आपको वास्तव में उस चरित्र की याद आ जाएगी जो आपने गजनी मूवी में देखा था। उसका मैं कारण बताऊंगा थोड़ी देर के बाद, लेकिन ये विषय क्यों उठाना पड़ा है ये महत्वपूर्ण है आपको बताना। कुछ दिन पहले संदीप आर्य जी, जो कि ओम आर्यवर्त नामक यूट्यूब चैनल चलाते हैं, उन्होंने एक वीडियो बनाया था कि प्राथमिक मनुष्य की उत्पत्ति कैसे हुई। तो उन्होंने सबसे पहले इस बात को क्लियर किया कि कहीं भी जो पृथ्वी में वैदिक मान्यता के अनुसार एक मनुष्य पैदा नहीं हुआ, बल्कि बहुत सारे मनुष्य हुए, लेकिन वो सभी के सभी युवा हुए और वो पृथ्वी से पैदा हुए। अब उन्होंने अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए बताया कि किस प्रकार से धरती के गर्भ में वो बच्चे पलते रहे, पृथ्वी उनका पोषण करती रही और वो एक पेड़ की भांति, यानी कि उनकी रूट्स जो थी, वो जड़ें जो थी, जो पेट में से हमारे जो नाली का निकलती है जब हम गर्भ में होते हैं, ऐसी नलिकाएं निकली हुई थी और पृथ्वी उनका पोषण कर रही थी और वहां से वो गर्भ से उस धरती को चीरते हुए बाहर निकले। इस प्रकार से कई मनुष्य हुए और फिर उन्हीं से ही आगे की सृष्टि बढ़ी। लेकिन स्टील, स्टेनलेस स्टील के ढक्कन जिन्होंने अपनी बुद्धि पर ढके हुए हैं, ऊपर से उनको डबल स्योर्ड हरिसन के ताले, मजबूत ताले बंद करके जो आए, उन लोगों ने उस बात का खंडन किया और उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, धरती में से इंसान कैसे निकल सकता है, ऊपर से उसका पोषण कैसे हो सकता है, नाना प्रकार के बहुत सारे उन्होंने आक्षेप लगाए। हालांकि ऐसे लोग पहले अपने गिरेबान में नहीं झांकते हैं। मैं फिर से कहना चाहूँगा कि जो लोग खुद बारूद के ढेर पर बैठे हों वो दूसरों की तरफ माचिस की तिल्लियां नहीं फेंका करते। ऐसा ना हो कि सामने वाला वो माचिस की जलती हुई तिल्ली आप ही के ऊपर फेंक दे और वो जो बारूद का ढेर है वो पूरा का पूरा ब्लास्ट हो जाए और आपकी अस्थि पंजरों का भी पता ना लगे। उसका मैं कारण बता रहा हूं। वेदों में ये बात कही गई है, यानी कि कई मनुष्यों की सृष्टि हुई और उनसे फिर आगे की जनरेशन बढ़ी। कुरान इस विषय में क्या कहता है, इसके लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। हाबिल और काबिल सगी बहनों के लिए लड़ रहे हैं, जुड़वा जो उसके साथ में बहन हुई है उसी के लिए लड़ रहे हैं। अर्थात अल्लाह मियाँ जिस पूरी सृष्टि को बनाने वाला है, जो कुन फाया कुन करने वाला है, जो कहता है और हो जाता है, उस बंदे को यह समझ नहीं आ रहा है कि मैं स्टार्टिंग में यदि एक ही पुरुष और एक ही महिला भेजूंगा तो भाई चलो ठीक है, उनके तो बच्चे हो जाएंगे, लेकिन उनके आगे बच्चे कैसे होंगे? उनको वो सारे बच्चे तो अपनी सगे भाई और बहनों से पैदा करने पड़ेंगे। मान लिया कि हाबिल की बहन काबिल की बहन ये अलग अलग पैदा हुई हैं, लेकिन है तो सेम ब्लड, उनके माता पिता दोनों के एक हैं। लेकिन ऐसे में असहाय निस्सहाय वो सुप्रीम पावर केवल देखती रह जाती है और वो आपस में एक दूसरे का खून कर देते हैं। पूरी स्टोरी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। अब अगर बात सिर्फ इतनी सी ही होती तो हम मान जाते, लेकिन यहां वही संजय सिंघानिया हमको याद आता है जो हर पंद्रह मिनट में अपनी कही हुई बात को भूल जाता है। अभी थोड़ी देर पहले जो हमने बात की है वो आदम और हव्वा टपके कहां से थे, आप समझ सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति बीसवें माले से कूद जाए या गिर जाए, नीचे गिरने के बाद वो बचेगा नहीं। लेकिन ये वो लोग हैं जो कई प्रकाश वर्ष दूर स्थित किसी गुमनाम जन्नत से धरती पर गिरते हैं। और सबसे बड़ी बात, लैंड धरती पर ही होते हैं, ना चंद्रमा पर जाते हैं ना इधर उधर कहीं जाते हैं, सीधे आधे धरती पर ही हैं। और यहां गिरते हैं अलग अलग, एक साथ नहीं गिरते हैं, अलग अलग गिरते हैं। गिरकर बच भी जाते हैं, फिर एक दूसरे को ढूंढते हैं, ढूंढ के मिल भी जाते हैं, मिल के वो बच्चे पैदा करते हैं। वहां सगे भाई बहन आपस में बच्चे पैदा करते हैं और उनसे फिर एक कौम पैदा होती है जो अपने आप को 1438 साल पुराना मानती है। गजब है इनका सेंस ऑफ ह्यूमर, इनका कॉमन सेंस या इनका नॉन सेंस या नॉन साइंटिफिक बातें बहुत गजब है। आगे बढ़ते हैं, कुरान इस विषय में क्या कहती है? हमसे कई बार प्रश्न पूछा गया है कि क्या वेदों में लिखा गया है कि पृथ्वी की कितनी स्पीड है? क्या वेदों में पता है कि चांद की कितनी स्पीड है? क्या आपको पता है सूरज, धरती, चांद के बीच की दूरी कितनी है? हमको तो सब पता है, हमने सब आंसर किया, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि कुरान में वो सब बातें लिखी हैं या नहीं लिखी हैं। जबकि कुरान तो सुप्रीम पावर का दिया हुआ किताब है, लेकिन उसमें तो कहीं नहीं लिखा है। और भी सबसे बड़ी बात कि ये कहा जाता है कि कुरान सबसे आसान करके बताई गई थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो ही सबसे निम्नतर पुस्तक है जिसमें बताया आखिरकार कुछ भी नहीं गया, और वो तो बिल्कुल भी नहीं बताया गया। ऐसी सब बातें साइंस से रिलेट भी करते हैं, और जब हम साइंस के ऊपर आते हैं तो कहते हैं नहीं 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 नहीं, कुरान कोई साइंटिफिक बुक नहीं है। तो कुरान कैसी बुक है? कुरान हर पंद्रहवें मिनट में अपनी पिछली कही हुई बात को भूलने वाली किताब है। हमने आपको बताया कि हाबिल और काबिल की लड़ाई और उसके साथ ही साथ सगी बहनों से आगे की संतति पैदा करने का जिक्र आया है, लेकिन कुरान तीन जगह और आपको कंफ्यूज करती है जहां वो भूल जाती है कि पिछली आयत में मैंने क्या कहा था। आइए देखते हैं कुरान मनुष्य उत्पत्ति के विषय में कहां कहां कंफ्यूज है। दोस्तों, ये मेरे पास में कुरान है एक, मैं आपको तीन कुरानों का रेफरेंस दूंगा। ये कुरान है, इसमें सूरा पंद्रह अल हिज्र और इसकी आयत नंबर 26 है। तो इसमें लिखा है, हमने इंसान को सड़े हुए सूखे गारे की मिट्टी से बनाया है। और आगे लिखा है, और उससे पहले हम जिन्नों को लू की लपट से पैदा कर चुके हैं। तो इसमें आप ये देखें कि हमने इंसान को सड़े हुए सूखे गारे की मिट्टी से बनाया है। अब ये सड़ा हुआ सूखा गारा क्या है? हालांकि ये सबसे बड़ी जहालत है कि जिन्नों को लू की लपट से पैदा किया है और आज तक वो जिन्न किसी को दिखाई नहीं दिए हैं। अब जो लोग कहते हैं कि ज़मीन से कैसे निकल सकता है, भाई आपने तो कह दिया कि वेदों में ज़मीन से इंसान को निकाला है। मैं आपको बताऊं, सूरा बीस ताहा और इसकी आयत नंबर 55 यदि हम पढ़ेंगे, और उससे पहले भी हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, तिरपन से शुरू करते हैं। वही है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन में गहवारा बनाया और उसमें तुम्हारे लिए रास्ते जारी किए और आसमान से पानी उतारा, फिर हमने उसके ज़रिए से मुख्तलिफ़ किस्म के पेड़ पौधे निकाले। यानी कि हमने उस ज़मीन से बहुत सारी किस्मों के पेड़ पौधे निकाले हैं। पेड़ पौधे निकलते हैं, ज़मीन से ही निकलते हैं, कोई आसमान से नहीं टपकते हैं। आगे पढ़ते हैं, मज़ा आएगा।
चौवनवीं आयत कहती है, खाओ और चौपाइयों को भी चराओ, बेशक इसमें कितनी ही निशानियां हैं अक्ल रखने वालों के लिए। यानी कि एक मोटी सी बात बताइए कि चौपाए जो जानवर हैं उनको चराओ और इसमें बहुत सारी निशानियां, वो निशानियां ढूंढते रहो। अब पचपनवीं आयत पर आते हैं, उसी से हमने तुम्हें पैदा किया और उसी में तुम्हें हम लौटाते हैं और उसी से तुम्हें दोबारा निकालेंगे। ध्यान से सुन लिया होगा आपने, उसी से यानी कि उसी ज़मीन की बात यहाँ पर चल रही है जहाँ से हमने पेड़ों को निकाला है, उसी घास में आप चौपाइयों को चराओ और उसी ज़मीन से हमने आपको पैदा किया है, उसी में हम वापस आपको लौटा देते हैं, यानी कि आप वहाँ कब्रगाह में जब जाते हैं, और उसी से तुम्हें हम दोबारा निकालेंगे। यानी कि कुरान कहे तो सब बहुत बढ़िया बात है यार, क्या बात है, क्या गजब की बात कही है भाई। कुरान की डेफिनेशन ये है, इसका कहना ये है, ये लोग हिंदू हैं, ये काफिर हैं, ये नहीं समझते हैं। वो समझा दे भाई, ये धरती से इंसान को अल्लाह मियाँ निकाल रहा है, कैसे निकाल रहा है? वेद तो इस बारे में क्लियर है, ये शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है, पंच तत्व मिलकर के पहले अन्न बनाते हैं, अन्न से ये शरीर बनता है, क्योंकि अन्न का ही जो अंतिम छोर है यानी कि अंतिम धातु है वो शुक्र है, ये रज है, और वही जब गर्भावस्था में अन्न जाता है उसी से शरीर बनता है। वहां तो क्लियरेंस है, बहुत क्लियरिटी के साथ में बताया गया है, लेकिन भाई ये कोडिंग डिकोडिंग क्यों? ये कुरान में इतनी सारी कोडिंग डिकोडिंग क्यों, और फिर संजय सिंघानिया क्यों बनना? अब हम आते हैं दोस्तों सूरा नंबर 96 में, और इसकी आयत नंबर है दो। यह है सूरा अल अलक, मक्की आयतें 19, रकू एक, दूसरी आयत। पैदा किया इंसान को चिपकने वाली चीज से। संजय सिंघानिया का एक और झोल, यहाँ चिपकने वाली चीज है। मैं आपके सामने एक और कुरान लेकर के आना चाहता हूँ। इस कुरान में हम 96:2 पढ़ते हैं। इसमें लिखा है, पैदा किया मनुष्य को अलक यानी कि जमे हुए खून से। यहाँ लिखा हुआ है जमे हुए खून से। और संजय सिंघानिया का तीसरा झोल जो सबसे पहले आपको पकड़ना चाहिए वो आप इस कुरान में देख सकते हैं। ये कुरान हमने मंगवाई है बहुत बड़े surgeon, world famous doctor Zakir Naik के चेले से, और इसमें लिखा है कि हमने इंसान को बनाया है मांस के लोथड़े से। अब संजय सिंघानिया से कोई पूछे पूछे कोई इस गजनी महाराज से कि ये मांस का लोथड़ा इंसान से पहले कहाँ से आ गया, ये मांस का लोथड़ा कैसे बनाया भाई, उसके बारे में भी तो बताओ।
यानी कि कोई इनका टॉपिक क्लियर नहीं है, इनका कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, सिर्फ मुंह उठा कर के आ जाते हैं। ऑलरेडी स्टेनलेस स्टील के ढक्कन बंद हैं, डबल सील्ड, उसके ऊपर ताले लगे हुए हैं। ऊपर से आपने देखा है ना, दोने को यदि हम सीधा ना रख के उल्टा रखें और ऊपर से अगर दूध डालें तो दोस्तों सारा बाहर निकल जाता है। इसी तरीके से दोना या ढक्कन इनका उल्टा है, ऊपर से जितना ज्ञान डालोगे ऊपर से वो बिखर जाएगा, अंदर कुछ भी नहीं घुसेगा। नो तफसीर, no clarification, no details, no तथ्य, नो प्रमाण, नो सिद्धांत, और सिर्फ और सिर्फ कहना है वेद गलत हैं, वेद अप्रमाणिक हैं, वेद अव्यवहारिक हैं, वेद झूठे हैं, बस। तो आज का वीडियो आपको बता देगा कि कौन झूठा है और कौन सच्चा है और कौन खुद में संजय सिंघानिया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, जानकारी से भरपूर लगे तो सबके साथ में शेयर कर दीजिए। आगे भी इसी प्रकार से हम आपका ज्ञानवर्धन करते रहेंगे। धर्म के ऊपर होने वाले जितने भी प्रहार हैं उनका यहाँ से पटाक्षेप करते रहेंगे। चैनल को बढ़ाने, वीडियोस को शेयर करने में हमारा सहयोग करें। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।